यूं तो कोरोना काल ने सबको बुरी तरह से प्रभावित किया, लेकिन सबसे ज़्यादा इससे प्रभावित लोक कलाकार हुए हैं। ऐसे लोक कलाकार जिनके जरिए पूरे Rajasthan की पहचान थी, विदेशों तक में जाते थे, लेकिन अब पिछले जब से कोरोना आया है उसके बाद न तो इन्हें कोई काम मिल रहा है, न ही किसी बड़े समारोह के आयोजन के लिए अनुमति दी जाती है। तो ऐसे में ये लोगों की पर, इन लोगों की परेशानी सबसे ज़्यादा है। और मामला और गंभीर उस वक्त हो जाता है जब कोई कलाकार पद्मश्री जैसे देश के सबसे सम्मानित पुरस्कार से सम्मानित हो और वो कोरोना काल में सबसे ज़्यादा परेशान हो, सरकार भी उन लोगों को लेकर पूरी तरह नज़रअंदाजी बरत रही है। सब गुलाबो सपेरा हमारे साथ, हम उन्हीं से बातचीत करते हैं। ये वही लोक कलाकार हैं जिनकी पहचान न केवल Rajasthan में, न केवल हिंदुस्तान में, बल्कि कई मुल्कों में इनकी कला को हमेशा सराहा जाता है। गुलाबो जी, कोरोना काल था, सब परेशान में थे।
जी नमस्कार जी। जी।
हमने सुना आप पे भी एक बड़ी मुश्किल आई थी।
मैं तो ये कहना चाहती हूँ कि जिस कोरोना चल रहा था, कोरोना काल चल रहा था, उस टाइम पे मैंने जितना मेरे पास था, मैंने कलाकारों की हेल्प की है, कितने सारे किट बांटे हैं मैंने, कितने जितने मेरे पास थे, आज ही मेरे पे एक डेढ़ लाख रुपए कर्जा है दुकान वाले का। मैंने उनको बोला कि आप यहाँ आओ और लेके जाओ। मैं कहाँ नसीराबाद से लेके अजमेर, पुष्कर, उधर सामोद गांव में जा जा के मैंने ये जो भी मेरे लायक जो बन बना केस भी दिया, खाना भी पहुंचाया, उनको किट भी दिया। लेकिन अब मुझे कौन दे? मेरे साथ में ये परेशानी हो रही है कि आज एक डेढ़ महीने से मेरे घर का कनेक्शन तक काट दिया गया है। और मैंने हाथ जोड़ जोड़ के बोला है ये चीज़ कि साहब मेरे, मेरे घर का कनेक्शन काट रहे हैं आप, ये तो देखिए कि पद्मश्री हूँ मैं, और मैं मेरे मुंह से कहते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन एक राष्ट्रीय एक सम्मानित हूँ, राष्ट्रपति ने मुझे सम्मान किया है, तो आप मेरा नहीं तो उनका तो सम्मान करें। आप मेरे घर के कनेक्शन काट देंगे तो हम कहाँ से तो पानी पियेंगे, कहाँ से हम लाइट में जीने की एक लाइफ बन चुकी है, वो हम कैसे रहेंगे? मेरे छोटे-छोटे बच्चे हैं, दो पोतियां हैं, कैसे रहेंगे हम? हमारी एक नहीं सुनाई करी और हमें मजबूरन घर छोड़ के और फार्म हाउस पे जाके रहना पड़ा है। तो मेरे साथ में आज ये कंडीशन है, तो हमारे कलाकारों के साथ में क्या होगा? दीपावली के दिन कलाकार गन्ने लेके आया था बेचने के लिए कि दो पैसे मिलेंगे तो बच्चों के लिए सामान लेके आएंगे दीपावली का खर्चा। वो कलाकार जिसको गन्ने नहीं बिके, बारह बजे तक उसने इंतजार किया और घर में आके और पास ही लटक के और ख़त्म हो गया वो, तो वो अपनी जान दे दी। मैं ये कहना चाहती हूँ कि आज वो एक कलाकार खत्म हुआ है, कल सौ होगा और परसों हजार, तो कलाकार भी मरेंगे और कला भी मरेगी। तो मैं नहीं चाहती कि कलाकार और कला दोनों मरे। तो Rajasthan सरकार से मैं हाथ जोड़ के यही कहना चाहती हूँ और यही निवेदन करना चाहती हूँ कि आप कला को भी बचाएं और कलाकारों को भी बचाएं।
नहीं, कलाकार को बचाना बहुत ज़रूरी है, कला तभी बच पाएगी। लेकिन एक बताइए, गुलाबो बहुत बड़ा नाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, क्या कभी आपने मुख्यमंत्री, मंत्री जी किसी को बताने की अ, कोशिश भी की थी? क्योंकि देखिए, केवल प्रॉब्लम आपकी अकेले की नहीं है, बहुत सारे और लोग छोटे-छोटे कलाकार हैं, छोटे-छोटे और कलाकार हैं Rajasthan, जिनके नाम से, जिनकी पहचान है Rajasthan में, उनके बारे में बताने की कोशिश की, कभी उनसे मिलने की कोशिश की?
जी, पूरे पूरे देश, पूरे वर्ल्ड की प्रॉब्लम है, पूरी दुनिया की प्रॉब्लम है। मैंने जैसे लॉकडाउन हटा था, मैं एप्लीकेशन लिख के और अपने मुख्यमंत्री निवास पे मैं गई थी, मुझे अंदर नहीं जाने दिया। चार पांच पन्नों का वो पेपर था। मैंने मेरे कलाकारों की परेशानियां, कलाकारों की जो भी मजबूरियां थी, जो भी कलाकार जो बीमार थे, कलाकार इस परेशानी से गुजर रहे थे, मैं भी गुजर रही थी, मैंने एक एप्लीकेशन लिख के मुख्य निवास पे मैंने दिया मुख्यमंत्री साहब के यहाँ। मेरे को अरूबरू मिलने नहीं दिया कोरोना काल की वजह से। और मैं अभी अभी हाल जब मेरे घर का कनेक्शन कटा तो मैं ऊर्जा मंत्री जी अपने बीडी कल्ला जी और कला मंत्री हैं उनके घर पे भी मैं गई और एप्लीकेशन लेके गवर्नर साहब के घर पे भी गई और मुख्यमंत्री हाउस पे भी मैं गई, पर हमें अंदर नहीं जाने दिया, नहीं हमारा पेपर लिया कि आप उन्हीं को देंगे। तब मैं कला साहब के पास गई तो उन्होंने ये कहा कि बोले देखो मैं किसी की लाइट फ्री नहीं करवा सकता, मैं किसी का कनेक्शन नहीं लगवा सकता, आप दे के कुछ दे के और उनको आप उन किस्तें बंधवा ले। मैंने कहा सर मेरे पास कुछ देने का भी नहीं है, कुछ भी नहीं है मेरे पास में, तो मैं दूंगी कहाँ से। तो उन्होंने मेरे को एक चीज़ कही कि गुलाबो देखो मेरे पास में तो हज़ार रुपये देने की अथॉरिटी है, तो मैं हज़ार रुपये दे सकता हूँ, बाकी तो मेरे पास में कुछ है नहीं। मेरा जो बिल था वो चौवन हज़ार का था, एक बिल मेरा पच्चीस हज़ार का है, तो मेरे पैंतीस और छत्तीस मकान नंबर है। तो इस तरीके से सब मैं निराश होकर एकदम मैं घर बैठ गई और मैंने अपने मैडम के भी पास में फ़ोन किया, मैडम जो अपने कला
कला मंत्री है, सचिव है,
वहाँ उनके पास भी मैंने फ़ोन किया कि मैं मैं बहुत परेशान हूँ और मुझे मेरे आंखों में पानी आ गया था।
लेकिन लेकिन
मैंने कहा मैं मैं बहुत परेशान हूँ, तो मुझे या तो काम दे या मुझे लोन दे या फिर कुछ मेरी मदद करे, मेरे घर का कनेक्शन कट गया है।
लेकिन ये क्या केवल पद्मश्री गुलाबो की यही हालत है या पूरे Rajasthan के लोक कलाकारों की हालत है? और पिछले दस महीने का, पिछले एक मिनट, पिछले दस महीने का वक्त आप लोगों के लिए किस तरह से बीता?
मैंने आपको क्या कहा कि मेरा जी
क्योंकि सरकार ने कई लोगों को देखिए नौकरी भी दी है, कई लोगों को खाना भी दिया, कई लोगों को दूसरी सहायता भी दी है, क्या आप लोगों तक भी कुछ सहायता पहुंच पाई?
मैं बताऊं आपको कि किन किन को मिली है ये सहायता। उनको मिली है ये सहायता जो जिनके पेपर वहां तक पहुंचते हैं, जो उनकी आवाज़ वहां तक पहुंचती है, उन लोगों को मिला है। फोक कलाकारों को नहीं मिला। जो फोक कलाकार देश का नाम करते हैं, Rajasthan का नाम करते हैं, जो रोड पे वही कलाकार नाचते हैं, तीज हो चाहे वो गणगौर हो, और वही कलाकार देश विदेश में जाके डांस करते हैं, वही कलाकार पद्मश्री पाते हैं। तो ऐसे कलाकारों को हेल्प नहीं मिली, उन कलाकारों को मिली है जिनकी पहुंच है वहां तक, जो वो अंदरूनी उनकी पहुंच है, जो वो बातचीत करते हैं, उनको सबको मिला है। और हमें कहते हैं कि हमने ऑनलाइन आपका वो डांस के लिए डाला या प्रोग्राम के लिए। अरे ऑनलाइन कौन समझता है आजकल भाई, बेचारे गांव वाले कलाकार, उनके पास में खाने को रोटी नहीं, वो नेट का रिचार्ज कहाँ से करवाएगा। तो वो लोग हम लोग पढ़ नहीं पाए, वो नेट में कोई फार्म नहीं भरे, नहीं कोई ऐसा कुछ हुआ, तो हमारे तक कोई हेल्प नहीं पहुंची है, नहीं हमारे जोधपुर वालों के, नहीं हमारे पुष्कर वाले कलाकारों के साथ में, नहीं हमारे जयपुर वाले कलाकारों के साथ में, कठपुतली से लेके राणा कलाकारों से लेके और हमारे कालबेलिया कलाकारों से लेके मिरासी से लेके हमारे को ऐसी कोई हेल्प नहीं मिली है जिससे हम आज सीना तान के कह दें कि हम Rajasthan के निवासी हैं, Rajasthan के कलाकार हैं, हमारे साथ में ये मिला। मैं जब कलेक्टर साहब के, मैं जब सिविल लाइन में सब जगह जाने के बाद मुझे कोरोना में जब लॉकडाउन चल रहा था उस टाइम पे मैं जब जाके मांगा तो मेरे को कहा कि हमने भेज दिया। मैंने कहा साहब आपने कब दिया? कि पाँच तारीख को। मैंने कहा आज कितनी तारीख है? कि बीस, पंद्रह दिन पाँच किलो आटा चलेगा। तब जाके मेरे लड़ते लड़ते उन्होंने साढ़े छः सौ किट भेजे थे। अब वो पूरे तीन महीने, आज दस महीने हो गए, दस महीने वो पाँच किलो आटा चलेगा क्या? मैं ये पूछना चाहती हूँ।
अब, अब पद्मश्री गुलाबो क्या चाहती हैं पूरे Rajasthan के कलाकार, छोटे कलाकारों के लिए, लोक कलाकारों के लिए?
मैं पद्मश्री गुलाबो ये चाहती हूँ कि मेरी और मेरे पद्मश्री की आप मान और सम्मान करें तो मेरे उन कलाकार को बचा ले जो कलाकार फांसी चढ़ के खत्म हो रहे हैं, जो कलाकार मर रहे हैं, कला भी मर रही है, वो नन्हे मुन्ने कलाकार जो बेचारे कठपुतली नचाते हैं, जो कलाकार नगाड़ा से नहीं बजाते हैं, जो कलाकार रोड पे नाचते हैं, जो कलाकार तुम्हारे देश का नाम करते हैं, उन कलाकारों को आप सम्मान करें। ज़्यादा नहीं तो आप कुछ पैसे उनको लोन टाइप में ही दे दो ताकि उनका पेट भराई हो जाए, वो अपने बच्चों की स्कूल की फीस दे सके, वो अपने बिजली का बिल जमा करवा सके। और वो कलाकार, आप ये भी कर सकते हैं कि बिजली का बिल तो माफ़ भी कर सकते हैं ऐसे कलाकारों के। जब मैंने उनको बिजली वालों को यही बोला कि साहब मैंने 91 में ये घर खरीदा था, जब से लेकर आज तक मैंने बगैर पूछे बगैर वो किए मैंने आपको बिल देती रही, चाहे वो बीस हज़ार का हो, चाहे दस हज़ार का हो, चाहे पचास हज़ार का हो, मैंने आपको बिल प्रॉपर मैंने जमा करवाए। अभी कोरोना काल में साल भर से हम लोग घर बैठे हैं, हमारे पास में पैसे नहीं है, तो क्या आप साल भर तक का या तो हमें मोहलत दे दें या फिर हमारा कनेक्शन वापस दे।
एक, एक, एक छोटा सा जवाब चाहूँगा, जब तक आपके घर की बिजली लाइन फिर से नहीं जुड़, जुड़ती, क्योंकि देखिए पानी का मोटर भी उससे चलना है, पूरे घर का लाइट भी उससे चलना है, क्या आपने अपने घर में जाना पसंद करेंगी या नहीं?
देखो, अगर मैं तो मेरा घर है साहब, मैं उस घर से जुड़ी हुई, मैंने एक एक ईंट जोड़ के उस घर में, मैं आज भी मेरे साहब जो है वो घर को छोड़ के नहीं जा रहे, उसी में बैठे हैं वो। वो कहते हैं मैं उसमें ही रहूँगा, मैं नहीं जाऊँगा वहाँ पे।
अंधेरे में।
हम लोग फार्म हाउस पे चले गए, मेरे बच्चों को लेके छोटे छोटे पोते हैं, हम सर्दी में क्या करते हैं, पानी का टैंक ही उसी से जा रहा है, तो हम लोग तो फार्म पे चले गए, वहाँ पे भी कोई लाइट की व्यवस्था नहीं, लेकिन धूप निकलती है, थोड़े से सूरज निकल जाता है तो धूप सेक लेते हैं हम लोग। माता का मंदिर है उसकी सेवा कर लेते हैं, बस जंगल में मंगल कर रहे हैं, बैठे हैं, क्या करें जब तक हमारा कनेक्शन, जब तक हमारी कोई सुविधा नहीं मिल जाए हमें और हेल्प नहीं मिल जाए, जब तक हम वहीं बैठे।
तो पद्मश्री गुलाबो की यदि यह हालत है तो अंदाजा लगाया जाना मुश्किल नहीं है कि पूरे Rajasthan के लोक कलाकार, खासतौर पर गांव में रहने वाले, ढाणियों में रहने वाले छोटे लोक कलाकारों की हालत क्या होगी। यही कारण है कि लोक कलाकार शायद अब अपनी प्राचीन लोक संस्कृति या लोक जो कला है उसे भूलकर किसी दूसरे काम को करने के लिए भी मजबूर हो रहे हैं। कैमरामैन दिनेश कुमावत के साथ श्रीवत्सन, जयपुर News24।